रेडियू पत्रिका में आए सुने अब एक और कारिक्रम भागो, भागो, बचो, भागो, भागो, हाई, उफ, कोई तो बचाओ, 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 बचाओ बचाओ, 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 किसे बचाओ, बचाओ, मुन्ना, बचाओ, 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 मुन्ना, मा, मा, आप, हाँ, तो, तो, क्या मैं सपना देख रहा था, हाँ, सपना अरे मुन्ना, क्या सपना देख रहा था तू हमें भी बता न ये तू किसे बचाने के लिए चीख पुकार मचा रहा था मा, चीख पुकार मैं नहीं मचा रहा था फू तो वायू मंडल की गैसें थी बेचारी, प्रदूशन से बेहाल ये तू क्या बहकी बहकी बाते कर रहा है बेटा मुन्ना, मेरी समझ में तो कुछ नहीं आ रहा मा, कल आपने समझाया था न कि वायू मंडल में बहुत सारी गैसे हैं और सभी की मात्रा भी निश्यत है हाँ बेटा, बताया तो था और ये भी बताया था कि कारखानों, बहनों और अन्य कारणों से इनका संतुलन कुछ बिगड रहा है मैं भी तो यही सपना देख रहा था मा दूर दूर तक कहीं आबादी नहीं थी कहीं कोई इंसान नहीं देख रहा था ऐसे में लगा कि वायू मंडल की गैसों ने अलग-अलग इनसान का रूप धर लिया है फिर वो मिलकर एक सभा करने लगी जिसमें ऑक्सीजन, नाइट्रोजन, हाइड्रोजन और कारण डाएकसेट गैसे थी अच्छा, तो तू यह सपना देख रहा था अच्छा मुना, वो गैसे क्या सभा कर रही थी सरा, हम दोनों को भी तो बताओ ना वो सभी परिशान थी कोई मोटी तो कोई पतली होने से यानि अपनी-अपनी मात्रा घटने या बढ़ने से सभी दुखी थी आहाँ, नाइट्रोजन ने सबसे पहले कहा था मै, नाइट्रोजन आप सभी कैसों का स्वागत करती हो आज, हम वायू प्रदूशन से बढ़ रहे खत्रे पर विचार करने के लिए इकठे हुए है सभा के अध्यक्षिता के लिए मैं ऑक्सीजन बहन को आमंतित करती हूँ बहनों, हमारा जीवन खत्रे में है वायू में प्रदूशन बड़ी तेजी से बढ़ रहा है मैं सोचती हूँ कहीं और चले जाओ तुम क्या कहती हो हाइड्रोजन बहन नहीं आउक्सीजन नहीं तुम कहीं ना जाना तुम्हारे बिना मेरा यानि हाइड्रोजन का क्या होगा मेरे और तुम्हारे मिलने से ही तो प्रत्वी पर पानी बनता है आउक्सीजन बहन तुम कहीं चली गई तो पानी जैसे बनेगा और पानी के बिना प्रत्वी पर जीवन कैसे संबभ हो सकता है हाँ वो तो है हाइड्रोजन बहन लेकिन इन दिनों शहरों और गाउं में इतने कारखाने मोटर गाड़ियां बढ़ गई है कि उनके धुवे से वाईू मंजल में मेरा रहना ही मुश्किल हो गया है मेरा तो कहीं जंगल में रहने को मन करता है हाँ अक्सीजन बहन मैं जानती हूँ अरे इस बार तो सभा के लिए ही जगे नहीं मिल रही थी जिधर जाओ उधर थुआ ही थुआ बदबू खुटन पर नाइट्रोजन वो पिछली सभा की जगे का क्या हुआ वो तो बड़ी अच्छी जगे थी ना क्या बताऊं अक्सीजन अब वहाँ भी लोग खाना बनाने और तारकोल गरम करने के लिए थे सारी लकणिया जलाने लग गए जिससे चारो तरब धुए के कारण अंधेरा होने लगा है वहाँ तो अब बहुत ही ज्यादा प्रदूशन हो गया है बहन तब तो ये जगा ही ठीक है कम से कम यहां कारखानों और मोटर गाडियों का धुआ तो नहीं फिर भी कुछ प्रदूशन तो है ही यहां मनुष्य जो सिगरेट बीड़ी पीता है उससे भी तो हवा दूशित होती है इस हवा में सास लेने से ही सास से संबंधित रोग तमा और कैंसर जैसी खतरणाग बीमारिया होती है सचाई यह है कि मनुष्य अपने पैरों पर खुद कुलाडी मार रहा है अरे आप ही तो कुछ बोलिये ना कार्बन डायोकसाइड बहन क्या कहूं अध्यक्षा जी वायू मंडल में मेरी भागीदारी आधा प्रतिशक्त से भी कम थी लेकिन यह मनुष्य इस तरह पेडों की कटाई करता ही जा रहा है कि मेरी मात्रा बेहिसाद बढ़ती ही जा रही है और मेरी मात्रा बढ़ने से पर्यावरन के संतुलन को खत्रा पैदा हो गया है तुमने ठीक कहा कारवन टायोकसाइड पहन ये पेड़ ही तो है जो तुम्हारी भाड़ती मात्रा को सोख लेते हैं और बदले में आध्विजर पैदा करते हैं जब पेड़ ही नहीं होंगे तो तुम्हारी मात्रा तो बढ़े गी न हाँ और तो और मेरी बढ़ती मात्रा से धर्ती का तापमान भी बढ़ रहा है हाँ कारवन डायोकसाइड पहन तुम्हारी साथ साथ कारवन मोनोकसाइड भी बढ़ रही है जो मानब जीवन के लिए और और भी ज्यादा नुकसान दायक है हाँ हाईडरोजन तुम बिलकुल की कह रही हो अरे अरे बोड़ा वो दुआ पूरा दुआ वे शैना दुआ बचो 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 अरे हाईडरोजन भें बचो अरे हाईडरोजन भें सबी कैसे बचो बचो भागो भागो चिला रही थी तेरा सपना तूट गया अच्छा तभी तुम सोते में चिला रहे थे बचाओ बचाओ लेकिन पिताजी एक बात तो है यदि वायू प्रदूशन को रोका नहीं गया तो हमारा जीवन हाँ, हम सभी का जीवन खत्रे में पड़ जाएगा यही न हाँ बेटाजी पर क्या इससे बचने का कोई उपाई नहीं है क्यो नहीं बेटा, इसका भी उपाई है वो क्या देखो, जितने ज्यादा पेड होंगे उतनी ज्यादा हर्याली होगी और हर्याली से वायू भी स्वच रहेगी हाँ, और मा खूब पेड होंगे तो हमें खूब फल भी मिलेंगे हाँ बेटा, फल तो मिलेंगे ही साथ ही मिलेगी साफ हवा भी अरे भाई, जब पेड़ खूब लगाएंगे, साफ हवा हम पाएंगे हाँ, क्या पाएंगे? साफ हवा हम पाएंगे जब पेड़ खूब लगाएंगे पेड़ खूब लगाएंगे वाईयू प्रदूशन और दीपक पांडे निर्माण सहयोग अग्दूल खालिक तथा निर्माण एवं प्रस्तुती दावदयाल चतुर्वेदी